तो अभी जो filter हम लोग करेंगे उसका नाम है vanishing point vanishing point filter actually क्या होता है मैं आपको सबसे पहले एक example देती हूँ मैं एक image लेती हूँ जिसमें room का now यह जो vanishing point filter है वो generally हम लोग room के उपर ही use करते है तो यह जो मेरा नया फाइल है, इसमें मैं यह रूम को लेके जाती हूँ, अब यह रूम का जो size, मतब जो image है, वो बहुत ही छोटा है, तो आप इस रूम को convert कीजिए, smart object, ctrl T, alt or shift और आप थोड़ा सा इसको stretch कीजिए, ठीक है, enter, अभी image and suppose reveal all, then image and trim, अभी मुझे क्या करना है, suppose यह जो door है, यहां door नहीं, door तो straight है, suppose यह जो wall है, इस wall पे मुझे कुछ डालना है, images या कुछ भी, मतलब suppose मुझे client को दिखाना है, कि यहां आप कुछ डाल सकते हैं, तो मैं rectangle tool लेती हूँ, अगर आप इसको normally करने जाए, आप इस पे rectangle tool लीजिए, fill color आप कुछ भी डाल दीजिए, इसमें, और direct selection tool यानि A, direct selection tool से आप इसको ऐसे, आप इसको just transform कर सकते हैं, पर इसमें हो सकता है, कि जो output आपको चाहिए, वो उतना अच्छा नहीं आपको मिलेगा, तो इसलिए हम लोग एक filter यूज़ करते हैं, जिसका नाम है, vanishing point, यह जो image है, इसको में delete कर देती हूँ, तो अभी मैं करती हूँ open, मुझे suppose कोई image डालना है, as a, suppose lens, तो यह जो image है, इसको मुझे यहाँ डालना है, image का size अगर बहुत जादा बड़ा है, तो आप image का size पहले छोटा कर लीजिए, ताके वो थोड़ा सा अच्छे से सेट हो जाए, और एक problem है, यह जो image है, that is horizontal, बट मेरा यह जो area है, वो मेरा vertical है, तो मैं एक काम करती हूँ, यह पूरा image मुझे नहीं चाहिए, मैं यहाँ से थोड़ा सा image ले ले लेती हूँ, इतना image मैं यहाँ से ले लेती हूँ, बाकी जो image है वो में delete कर दूँगे, select inverse and delete, control D, तो suppose यह image को मुझे यहाँ place करना है, तो आप क्या कीजिए, control प्रेस कीजिए, और यह जो image का thumbnail है, उसके उपर आप click कीजिए, और control C, तो मैंने क्या किया, मैंने control प्रेस करके, यह जो image thumbnail है, इस पे मैंने click किया, और control C, आप कहीं कुछ paste मत कीजिए, सिर्फ उसको copy करके रखिए, इस तरह से अगर आप copy करते हैं, इसको बोलते है, copy to clipboard, now control D, और यह जो image है, इसको आप off कर दीजिए, अभी यह जो room का layer है, उसको आप select कीजिए, filter, okay, इसको select करने के लिए, अच्छा, यह smart object हो गया है, तो यह जो filter है vanishing point, वो smart object के उपर, it doesn't work, यह काम नहीं करता है, तो आपको इसको rasterize करना होगा, फिर filter, अब देखिए, यह जो vanishing point filter है, वो अभी activate हो गया है, आप click कीजिए vanishing point, और आप यहां से ऐसे एक shape डाली, यह देखिए, मुझे अगर यहां से shape करना है, यह देखिए, ऐसे मैंने एक shape यहां draw कर लिए, यहां देखिए, आ मैं थोड़ा सा इसको zoom करती हूँ, आप यहां से इसको zoom कर सकते हैं, तो यह है आपका grid size, अगर आप grid size को increase करना चाते हैं, तो आप grid size को increase भी कर सकते हैं, यह grid है, तो मैं यहां एक grid में यहां से draw कर लेती हूँ, सपोज ऐसा grid में यहां draw कर रही हूँ, ठीक है, आप इसको नीचे लेके आए, red नहीं होना चाहिए line, line हमेशा blue ही रहना चाहिए, और आप कीजिए V, मतलब जो मैंने copy किया था जो image, वो मैं अभी यहां paste कर दिये, अब देखिए इसको मैं ऐसे इसके अंदर drag करके लाऊंगी, यह देखिए, मैं इस image को ऐसे drag करके यहां ला रही हूँ, तो देखिए यह आपका पूरा transform हो गया, मतलब यह जो grid है, उसके हि इसके हो गया, अभी यह जो transform का option है, उस पर आप इसको छोटा भी कर सकते है, इमेज को, तो यहां से आप देखिए, अगर कोई tool है, यह है अपका transform tool, तो आप transform से आप image को छोटा भी कर सकते है, या आप उसको rotate भी कर सकते है, मतलब जैसे आपको चाहिए, आप image को सब कुछ यहां कर सकते है, तो ऐसे मैं image को select किये, और इसको transform करके, मैं इस image को छोटा कर दिये, तो इससे क्या है, इससे आप client को दिखा सकते है, कि ओके, आप अगर यहां कोई image डालोगे, तो यह image ऐसा दिखेगा, तो यह मेरा हो गया vanishing point, vanishing point आप यहां भी use कर सकते है, मतलब फ्लो मैं ऐसा flooring पे मैं डालती हूँ, फिर इसको मैं ठीक करती हूँ, then V, अभी इसको आप drag करके यहां लेके आई, आपको अगर client को दिखाना है, कि अगर आप, मतलब कुछ carpet या कुछ floor tile जो होते है न, floor tiles या floor carpets, तो उसके हिसाब से यह कैसे दिखेगा, वो आप यहां से कर सकत है, हाँ, यह मेरा image है, जो image थोड़ा सा छोटा है, वो अलग बात है, बट आप ऐसा भी कर सकते हैं, तो यह मेरा हो गया filter, जिसका नाम है vanishing point, हमेशा image में अगर कोई error आ रहा है, जैसे मेरा error अभी आ रहा था, एक बड़ आप check किजिए, सब कुछ delete करने से पहले, एक जो error आ रहा है, वो कहां से आ रहा है, तभी जाके आप जो हम लोग इसको बोलते हैं कुछ problem को solve करना, वो आप फिर कर सकते हैं,